So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET APPLICATION FORM 2025 के बारे में कि आपके फॉर्म कब से भरे जाएंगे, एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, काउंसलिंग कब होगी, इसी के साथ ही एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, ठीक है, इस बार सिलेबस क्या रहेगा वो भी हम देखेंगे। और इतना ही नहीं, फॉर्म का फीस क्या रहेगा ये भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और जितने भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहने वाली है 2025 में क्या रहेगी, पेपर का लैंग्वेज क्या रहेगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है नीट परीक्षा 2025, ठीक है, एग्ज़ाम डेट्स। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आएगा 2025 का वो जनवरी 2025 में आने वाला है, ठीक है। नोटिफिकेशन एनटीए द्वारा रिलीज कर दिया जाएगा। और देखो संभावना ये भी है कि लास्ट दिसंबर तक आ जाए, क्योंकि इस बार एनटीए काफ़ी स्ट्रिक्ट हो गया है, काफ़ी अलर्ट हो गया है, तो वो फॉर्म जल्दी निकाल के जो भी काम उनको करना है कि एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे रखना है, किनका कहाँ पे रखेंगे, काफ़ी सारा काम होता है, क्योंकि पेपर लीक ना हो, जैसे 2024 में घटना हुई थी ऐसी ना हो, इस वजह से तो दिसंबर के लास्ट तक भी आ सकते हैं, लेकिन आप जनवरी 2025 मान के चलो। अगला यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट होंगे, जो पंजीकरण आपके स्टार्ट होंगे वो मिड जनवरी तक हो जाएंगे। नोटिफिकेशन आने के कुछ दिनों बाद ही 2-5 दिन में पंजीकरण भी स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो आप लास्ट डेट, फॉर्म भरने का लास्ट डेट रहेगा मिड फरवरी 2025, क्योंकि एक महीने का टाइम आपको मिलता है फॉर्म भरने का, एक महीने का पूरा का पूरा। जैसे फॉर्म निकल गए, जैसे मान लो 15 जनवरी को निकल गए, ठीक है, तो 15 फरवरी तक आपके पास टाइम रहेगा फॉर्म भरने का। एक महीने का वक्त सरकार आपको देती है, एनटीए आपको देती है। फिर यहाँ पे देखिए मेरे प्रिय विद्यार्थियों, नीट 2025 आवेदन सुधार, जो फॉर्म में मिस्टेक हो जाती है काफ़ी सारे विद्यार्थियों से, तो उसको सुधारने का जो मौका है, जो करेक्शन विंडो ओपन होगी वो मार्च 2025 में आपकी ओपन होगी और इसी बीच आप सुधार कर सकते हो। फिर देखो आप आवंटित परीक्षा शहर, यानी कि जो एलोटेड सिटी है, जो एग्जाम सिटी है, वो अप्रैल 2025 में आपको पता लग जाएगी कि कौन सा शहर अलॉट हुआ है, कौन सा शहर में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। फिर यहाँ पे देखो सबसे इम्पोर्टेंट, एग्ज़ाम कब होगा, परीक्षा कब होगी, तो परीक्षा तिथि, एग्ज़ाम डेट वही आपके मई 2025 में होगी। देखो हमेशा जो एग्ज़ाम होता है वो मई मंथ में होता है, ठीक है। और यहाँ पे देखो आप एग्ज़ाम होने के बाद जो रिज़ल्ट आएगा वो जून 2025 में, महीने भर बाद रिज़ल्ट आ जाता है, ठीक है। फिर काउंसलिंग की शुरुआत आपकी जुलाई में हो जाएगी। यहाँ पे दिखा रखा है ना जुलाई 2025, तो जुलाई में आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि 2025 के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, क्या-क्या पात्रता यहाँ पे रखी गई है, यानी कि कौन-कौन भर सकता है 2025 में फॉर्म। तो देखिए यहाँ पे राष्ट्रीयता मतलब आपकी नागरिकता भारत की होनी चाहिए, ठीक है, आप भारत के निवासी होना चाहिए। आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम आयु आपकी यहाँ पे देखो सत्रह साल होना चाहिए दिसंबर 2025 तक, यानी कि अभी अगर आपकी उम्र सोलह साढ़े सोलह है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इकतीस दिसंबर 2025 तक सत्रह साल होनी चाहिए। आप काउंट कर लेना तभी फॉर्म भर पाओगे। अगला यहाँ पे देखो नीट के लिए आवश्यक योग्यता, तो ट्वेल्थ में आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए, ये सब्जेक्ट होना चाहिए और उत्तीर्ण होना चाहिए। अब यहाँ पे आप बोलेंगे सर अभी तो हम ट्वेल्थ में पढ़ाई कर रहे हैं तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है तो आप योग्य हो, चाहे आपने अभी एग्ज़ाम ना दिया हो ट्वेल्थ का तो भी भर सकते हो, है ना। हाँ, दसवीं ग्यारहवीं की मार्कशीट से भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपका देखो सभी को पता है कि एग्ज़ाम तो वही अप्रैल मई में होते हैं, जबकि नीट के फॉर्म जनवरी में आ जाते हैं। तो एनटीए को भी पता है कि अभी तो मार्कशीट कहाँ से लाएंगे, तो इसीलिए उन्होंने बोल रखा है कि कोई दिक्कत नहीं, दसवीं की मार्कशीट से ग्यारहवीं की मार्कशीट से काम चल जाएगा। बट इतना सा तो होना चाहिए कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपके होना चाहिए। कितना परसेंटेज आपके ट्वेल्थ में होना चाहिए वो भी देख लो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्वेल्थ में जो परसेंटेज है आपका कैटेगरी के हिसाब से अलग-अलग रखा गया है, जैसे कि जनरल ओबीसी का पचास परसेंट, एस एस टी का चालीस परसेंट और पी डब्ल्यू डी का पैंतालीस परसेंट, ठीक है। और अधिकतम कोई सीमा है नहीं यहाँ पे, और यहाँ पे आपका जो परसेंटेज है कम से कम इतना होना चाहिए तभी आप फॉर्म भर पाओगे। और स्पेशली पीसीबी में होना चाहिए, इन सब्जेक्टों में होना चाहिए। यहाँ पे पीसीबी मायने रखती है आपके लिए, और इंग्लिश, इन सब्जेक्टों का ये रिकॉर्ड आपका होना चाहिए। अब यहाँ पर देख लेते फॉर्म फीस। जी हाँ बिल्कुल, कितना फॉर्म का फीस रहेगा।
जीएसटी सहित बात हम करेंगे तो सामान्य कैटेगरी जो जनरल में आते हैं उनका सत्रह सौ रुपये, ओबीसी वालों का सोलह सौ रुपये फॉर्म फीस, एस सी वालों का हज़ार रुपये फॉर्म फीस, और जो एन आर आई होते हैं उनका तो देखो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये लगेगा, लेकिन आपका तो इतना सा ही लगने वाला है, आपका कुछ ज़्यादा नहीं है, इतना सा तो देखो पे करना ही होगा। काफ़ी बड़ा एग्ज़ाम है ये, मेडिकल फील्ड का सबसे बड़ा एग्ज़ाम है और गवर्नमेंट को काफ़ी खर्चा इसमें करना होता है। आपके लिए एग्ज़ाम सेंटर की व्यवस्था, ओ एम आर सीट की व्यवस्था, आपके लिए पेपर की व्यवस्था, सिक्योरिटी गार्ड की व्यवस्था, यहाँ पे बायोमेट्रिक की व्यवस्था, बहुत सारी व्यवस्था करनी होती है, तो इतना सा तो बनता है। अब यहाँ पे देखो परीक्षा आपकी ऑफलाइन होगी, यानी कि पेन पेपर के माध्यम से होगी, और अवधि आपको मिलेगी, समय आपका जो मिलेगा वो तीन घंटे बीस मिनट का मिलेगा। और कुल प्रश्नों की संख्या, तो यहाँ पे उम्मीदवार को 180 प्रश्नों का उत्तर देना होगा, ठीक है। और टोटल पेपर 720 का रहेगा, 720 नंबरों का पेपर रहेगा। और इसी के साथ ही जो टाइमिंग रहेगा, इधर देखो आप, नीट 2025 के लिए परीक्षा हॉल में प्रवेश की जो यहाँ पे देखो आप, वही आपका एक तीस का रहेगा लास्ट, और हॉल में बैठने की शुरुआत एक पंद्रह से हो जाएगी, ठीक है। तो ये टाइम वही रहेगा जो 2024 में था, तो इसका थोड़ा ध्यान रखना आप लोग, नहीं तो क्या है आपको इशू हो सकता है। और जो आपको फॉर्म फिलअप करना होगा वो इस वेबसाइट से करना होगा, एन टी ए की ऑफिशियल वेबसाइट से। ये देखिए यहीं पे आपको लिंक मिलेगा जनवरी 2025 में। और देखो यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, बस आप दसवीं के मार्कशीट से भर सकते हो, और जब सिलेक्शन हो जाएगा तब सारे डॉक्यूमेंट्स की नीड यहाँ पे आपको रहती है। तो इसको लेके कोई भी डाउट अगर आपका रहता है तो कमेंट करके बता सकते हो। बाकी अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पे प्रेस कर रखा है, तो नीट का कोई भी अपडेट आएगा सारा आपको हमारे इसी चैनल पर मिलता रहेगा। धन्यवाद।